नमस्कार, मैं हूं सुकृति रॉय चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। नवरात्रि की शुरुआत 22 मार्च बुधवार से हो रही है और 30 मार्च गुरुवार को इसका समापन है। नवरात्रि में देवी के 9 रूपों की पूजा करते हैं। नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना करके माता दुर्गा की पूजा करें। नवरात्रि के 9 दिनों में कुछ जगहों पर माता के नाम के मेले भी लगाए जाते हैं। कई राज्यों में ये गुड़ी पड़वा के नाम से भी जाना जाता है। नवरात्रि की अष्टमी और नवमी को छोटी कन्याओं को मां दुर्गा का स्वरूप मानते हुए कन्या भोज कराते हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। वहीं नवरात्रि में वास्तु का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है। ऐसे में आइए जानते हैं वास्तु के अनुसार माता की मूर्ति और माता का मंदिर कैसे तैयार करें। नवरात्रि में माता की प्रतिमा या कलश की स्थापना हमेशा ईशान्य कोण यानी उत्तर पूर्व दिशा में ही करें। इस दिशा में देवताओं का वास होगा। वहीं अखंड ज्योत की स्थापना आग्नेय कोण में ही करनी चाहिए। माता की मूर्ति ईशान्य कोण में स्थापित इसलिए करनी चाहिए क्योंकि इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर में माता का वास होता है। नवरात्रि में मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह जरूर लगाएं, उससे घर में सकारात्मक ऊर्जा रहती है। साथ ही घर के मुख्य द्वार को आम के पत्तों से सजाएं, जिससे घर सुंदर लगे और घर में शुभता बनी रहे। माता की मूर्ति को लकड़ी के पाटे पर ही रखें। अगर चंदन की चौकी हो तो और भी अच्छा होगा। वास्तु शास्त्र में चंदन शुभ और सकारात्मक ऊर्जा का केंद्र माना गया है। ऐसा माना जाता है कि किसी भी शुभ समय में काले रंग का इस्तेमाल ना करें। नवरात्रि के पूजा पाठ में काले रंग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साथ ही ये मन को विचलित भी करता है। बता दें कि नवरात्रि में पीले और लाल रंग का इस्तेमाल जरूर करें। पीला रंग जीवन में उत्साह, चमक और प्रसन्नता लेकर आएगा, तो वही लाल रंग जीवन में उमंग लाता है। माता को इन्हीं रंगों से सजाएं। नवरात्रि में शाम होने के बाद कपूर जलाकर देवी माँ की आरती जरूर करें, इससे घर की सारी नकारात्मकता दूर हो जाएगी। वहीं नवरात्रि के दौरान नींबू के इस्तेमाल से भी बचें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।